Dear friends, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. इस वीडियो में देखेंगे कि समास किसे कहते हैं और समास के कितने भेद हैं और समास को याद करने की ट्रिक क्या है, इसी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो आइए मेरे साथ बने रहिए और ध्यान से अच्छी तरह से समझने का प्रयास करेंगे। तो समास की परिभाषा क्या होता है बच्चों? तो समास की परिभाषा हम जानते हैं कि दो या दो से अधिक पदों से मिलकर बना हुआ वो शब्द को हम समास कहते हैं। या तो इसको कहेंगे, क्या कहेंगे आपको, इस तरह समझिए आप, यानी दो या दो से अधिक पदों से मिलकर बना गया नया संक्षिप्त शब्द को हम क्या कहते हैं, समास कहते हैं। यानी समास का अर्थ होता है समान होता है। तो इसको हम और अच्छी तरह से हम समझेंगे। समास का शाब्दिक अर्थ क्या होता है बच्चों? समास का शाब्दिक अर्थ संक्षिप्तीकरण होता है, यानी संक्षेप में हम इसे करते हैं। अब समास पढ़ने के दरमियान में बच्चों हमको ये याद रखना पड़ता है कि समास में पूर्व पद एवं उत्तर पद क्या होता है। यहाँ पर हम फंस जाते हैं, ये समझ नहीं पाते हैं कि आखिर पूर्व पद और उत्तर पद क्या होता है। तो समास दो पदों से मिलकर बना होता है। तो इसमें पहला पद को हम पूर्व पद कहते हैं और दूसरे पद को हम उत्तर पद कहते हैं। लेकिन ये पूर्व पद और उत्तर पद क्या होता है, तो यही देखिए, पहला पद को हम पूर्व पद कहते हैं और दूसरा पद को हम उत्तर पद कहते हैं। लेकिन इसे हमको समझना चाहिए आखिर ये कहाँ होता है और कैसे होता है। बच्चों यहाँ पर देख रहे हैं पहला पद, तो पहला पद किसको कहे, यथा को कहे पहला पद, और उत्तर पद कहते हैं शक्ति को, यानी बन के हो गया क्या, तीसरा पद। तो आप समझ गए होंगे कि पूर्व पद यानी प्रथम पद यथा को कहे और उसके बाद द्वितीय पद किसको कहे, शक्ति को कहे। तो आप अच्छी तरह समझ गए हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब राजपुत्र में देखेंगे प्रथम पद आपका राज हो गया और द्वितीय पुत्र पुत्र हो गया, यानी द्वितीय पद उत्तर पद क्या हो गया, पुत्र हो गया। तो इस तरह से आप समझेंगे, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगा बच्चों। आइए चलते हैं आगे। बच्चों जब आप समास की परिभाषा पढ़े तो उसका भेद भी तो आपको पढ़ना है। तो समास के छह भेद होते हैं। कौन कौन सा भेद है? प्रथम पद आपका देखते हैं, प्रथम कौन सा भेद है, तत्पुरुष है। उसके बाद कौन सा है, अव्ययीभाव है। उसके बाद आप पढ़ेंगे द्विगु समास होता है। उसके बाद पढ़ेंगे अब द्वंद्व समास होता है। और पांचवा क्या होता है, कर्मधारय समास होता है। और छठा पढ़ेंगे आपका बहुव्रीहि समास होता है। इस ट्रिक के माध्यम से बच्चों आज आप समास सीखेंगे जो कभी भी नहीं भूलेंगे। ये सभी प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जाते हैं, या आप हाई स्कूल में पढ़ रहे हैं या कहीं भी कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम लिख रहे हैं तो सभी जगह पूछा जाता है। तो इसके बारे में आपको एक ट्रिक को याद रखिए। अव्ययीभाव समास कैसे पहचान करेंगे, तो इसका पूर्व पद प्रधान होता है। पूर्व पद प्रधान का मतलब ये होता है, जैसे आप लिखेंगे यथाशक्ति, ये लिखिए आपका क्या हो गया, ये यथाशक्ति हो गया। तो यथा जो हो गया ये प्रथम पद है गया, और ये शक्ति क्या है, उत्तर पद हो गया, यानी पूर्व पद इसमें प्रधान होता है। इसे आप अच्छी तरह समझे, कोई दिक्कत नहीं है। अब तत्पुरुष समास क्या कहेंगे, तत्पुरुष समास में क्या होता है, उत्तर पद आपका प्रधान होता है, जो कि आप जाने और ये तत्पुरुष समास में नियम ये आपको याद रखना है कि उत्तर पद इसमें प्रधान होता है। और यदि द्वंद्व समास में देखें तो द्वंद्व समास में क्या होता है, दोनों पद प्रधान होता है। जैसे आप देखेंगे ये आपका हो गया माता और ये देखेंगे पिता, तो माता और पिता लिखे ये दोनों पद आपका क्या हो गया, दोनों पद प्रधान हो गया। और इसमें देखें द्विगु समास में क्या होता है कि पहला पद संख्यावाची होता है। संख्यावाची कैसे होता है, जैसे देखेंगे त्रिनेत्र, आपको लिखा गया कि त्रिनेत्र आपका कौन सा समास है, तो त्रिनेत्र आपका द्विगु समास होगा, क्योंकि त्रि का मतलब हो गया तीन होता है और पहला पद संख्यावाची को बोध करता है। उम्मीद आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। और कर्मधारय समास में क्या कहता है कि दोनों पद में विशेष और विशेष रहता है, यानी विशेषण और विषय का इसमें बोध रहता है, उसको आप कर्मधारय समास कहते हैं। उसके बाद रह गया बहुव्रीहि समास। तो बहुव्रीहि समास में क्या होता है, अन्य पद प्रधान होता है, जबकि पहला पद और दूसरा पद से इसको कोई मतलब नहीं होता है, इसका अन्य पद प्रधान होता है। तत्पुरुष समास के बच्चों ये उदाहरण देख रहे हैं, राजपुत्र यानी राजा का पुत्र हो गया, देवालय यानी देवता का आलय हो गया। अव्ययीभाव समास में क्या होता है कि अव्ययीभाव समास में पूर्व पद या प्रथम पद क्या होता है, प्रधान होता है। जैसे आप देख रहे हैं आपके पास यथाशक्ति है, तो ये आपका क्या है, अव्ययीभाव समास के उदाहरण है। प्रतिदिन आपका क्या है, ये अव्ययीभाव समास के उदाहरण है। और द्विगु समास किसको कहते हैं, अभी आप पढ़े कि द्विगु समास में प्रथम पद पूर्व पद संख्यावाची होता है। तो ये देखिए आपके पास क्या है, उदाहरण के साथ हम आपको बता रहे हैं। जैसे हो गया तिरंगा, तिरंगा में आपका तीन रंग हो गया, तो तीन रंग जो होता है, ये तीन जो लिखा है ये क्या है, अंक को संख्या को संबोधित करता है। चौराहा, चौराहा में ये क्या है, चार है, तो चार क्या संख्यावाची है, ये भी आपके क्या है, ये द्विगु समास के उदाहरण है। अब चलते हैं आगे। अब देखिए द्वंद्व समास, द्वंद्व समास में क्या कहता है, द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं और इसमें दो पदों के बीच योजक पाया जाता है, तो वही समास क्या होता है, विग्रह करने पर और बोध होता है। जैसे आप देखेंगे माता और पिता, जैसे देखिए माता और पिता के बीच में ये हाइफन का चिन्ह जो है, अगर जिसमें भी ये हाइफन का चिन्ह रहे वो आपका क्या होता है, द्वंद्व समास होता है, या इसका बोध करने के लिए इसमें और का प्रयोग होता है या या का प्रयोग होता है। अब दिन रात, जैसे दिन रात में आप देखेंगे तो दिन रात में ये देखिए योजक चिन्ह का प्रयोग हुआ और इसको यहाँ पर और का प्रयोग किया गया, तो ये आपका क्या है, ये द्वंद्व समास के उदाहरण है। इस तरह से आप देखें बच्चों, और ये देख रहे हैं आपका कर्मधारय समास। कर्मधारय समास में क्या होता है कि समास के दोनों पद, पूर्व पद और उत्तर पद में विशेषण और विशेष की संबंध बोध करता है। उदाहरण के लिए देखेंगे बच्चों, पीताम्बर पीला है जो अंबर, ये तीसरे पद की प्रधानता बता रहा है। तो इस तरह से बच्चों आप समास को याद रखेंगे। और बहुव्रीहि समास की बात करें तो बहुव्रीहि समास में आप देख रहे हैं कि इस समाज में कोई भी पद प्रधान नहीं होता है। तो इस पद में प्रथम पद संख्यावाची तो होता है, परंतु दोनों पद प्रथम पद और उत्तम पद मिलकर किसी तीसरे अर्थ को प्रदान करता है, यानी तीसरे अर्थ को बोध करता है। इसे ही हम क्या कहते हैं, बहुव्रीहि समास कहते हैं। इसे आप अच्छी तरह से याद रखेंगे, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसका उदाहरण भी आप देख रहे हैं बच्चों, आपके पास उदाहरण क्या प्रस्तुत किया जा रहा है कि वीणा पानी, यानी वीणा है जिसके हाथ में और अर्थात सरस्वती, यहाँ देखिए ये प्रथम पद, ये द्वितीय पद और इसका बोध हो गया ये तीसरा पद से संबोधित कर रहा है, इसलिए ये क्या हो गया आपका वीणा पानी। ये किसी पद की प्रधानता नहीं दर्शाता है। लंबोदर में है, किसी पद की प्रधानता नहीं दर्शाता है, लेकिन ये तीसरे बात को कहा जाता है। लंबोदर किसका लंबा उदर है? तो गणेश जी का लंबा उदर है, तो इसी को संबोधित करता है। बच्चों इस तरह आप अच्छी तरह से अपना प्रैक्टिस को जारी रखें। अगर ये बच्चों आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू जारी रखिए। और ये सभी परीक्षा के दृष्टिकोण से बच्चों काफ़ी महत्वपूर्ण है। वीडियो को अंत तक देखिए बच्चों, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching my video.